ब्रेकिंग न्यूज है, Chhattisgarh के bijapur में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। पांच जवान शहीद हुए हैं। मुठभेड़ में नौ नक्सली भी मारे गए हैं।
Chhattisgarh के naxal प्रभावित bijapur और सुकमा जिले के जूनागुड़ा गांव के करीब शनिवार को हुई सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ में पांच जवान शहीद हो गए और बारह जवान गंभीर रूप से घायल हो गए। अर्धसैनिक बलों की मदद और नक्सलियों की तलाशी के लिए एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर को लाया गया है। बस्तर रेंज के आई जी पी सुंदरराजन के मुताबिक खूंखार नक्सली कमांडर हिंडमा के गैंग के साथ हुई मुठभेड़ में डी आर जी के तीन और सी आर पी एफ के दो जवान शहीद हुए, जबकि एक महिला नक्सली समेत दस नक्सली मारे गए हैं और पंद्रह नक्सलियों के घायल होने की खबर है।
कम से कम नौ और naxal की डेड बॉडी है और लगभग बारह पंद्रह और घायल होने का सूचना मिल रहा है।
झारखंड के धनबाद में चार दरिंदों ने मिलकर एक लड़की के दोस्त के सामने ही गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया। ये रिपोर्ट देखिए।
धुंधली तस्वीरों के पीछे नजर आ रही लड़की के साथ चार दरिंदों ने हैवानियत का ऐसा खेल खेला जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी, दिल दहल जाएगा। तीस मार्च को अपने दोस्त के साथ बोकारो से धनबाद लौट रही लड़की को चार बदमाशों ने चरकी टांड रेलवे स्टेशन के पास घेरकर दोस्त के साथ मारपीट कर बंधक बना लिया और दोस्त के सामने ही लड़की के साथ गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया।
मेरे साथ दुर्घटना हुआ है। चार लड़का चरखी डाल के मेरे साथ गलत क्या किए।
डरी सहमी लड़की ने धनबाद के महुदा थाने पहुंचकर गैंगरेप की वारदात की आपबीती सुना दी तो पुलिस वालों के होश उड़ गए। पीड़ित का मेडिकल करवाने के बाद पुलिस ने छापेमारी कर आरोपी देवीलाल ठाकुर को हिरासत में लेकर पूछताछ में जुटी हुई है।
असम राइफल्स ने मिजोरम में एक हजार जिंदा कारतूस बरामद किए हैं। खुफिया इनपुट्स के बाद कार्रवाई की गई है। बड़े ऑपरेशन के तौर पर इसे देखा जा रहा है।
असम राइफल्स ने मिजोरम में तस्करी के खिलाफ बड़े ऑपरेशन को अंजाम दिया है। कार्रवाई के दौरान तेईस सेक्टर असम राइफल की सेरशिप बटालियन ने भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद किया है। असम राइफल्स ने एक हजार जिंदा कारतूस बरामद किए हैं। साथ ही म्यांमार की एक अवैध बाइक भी जब्त की गई है, जिसे असम राइफल्स ने पुलिस को सौंप दिया है। दो अप्रैल को इस ऑपरेशन को अंजाम दिया गया। दरअसल असम राइफल्स को कुछ खुफिया इनपुट मिले थे, जिसके बाद इस ऑपरेशन को अंजाम दिया गया। बता दें कि हाल ही में असम राइफल्स आइजोल बटालियन ने एक बड़े ऑपरेशन को अंजाम दिया था, जिसमें भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद जब्त किए गए थे और तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे TV nine Bharatvarsh पर।